आप देख रहे हैं NTV America. 20 साल बाद Texas Florida में मलेरिया के केसेस देखने को मिल रहे हैं। जी हाँ, 20 साल बाद वापसी की है मलेरिया के केसेस ने अमेरिका के अंदर। सीडीसी ने लोकल मलेरिया को लेकर लोगों को अलर्ट कर दिया है। Texas और Florida में मलेरिया के केसेस डिटेक्ट हुए हैं। एक्सपर्ट्स इन्हें रेयर केसेस में कंसीडर कर रहे हैं। सीडीसी ने मलेरिया को मेडिकल इमरजेंसी डिक्लेयर कर दिया है। जी हाँ, Florida में मलेरिया के फोर केसेस डिटेक्ट हुए हैं, तो वहीं Texas की अगर बात करें तो यहाँ पर वन केस रिपोर्ट हुआ है, यानी टोटल जो केसेस हुए मलेरिया के वो फाइव। लेकिन क्या Texas और Florida के Malaria cases connected हैं? ये लिंक अभी नहीं मिल पाया है एक्सपर्ट्स को। सीडीसी ने 20 इयर्स में पहली बार लोकल मलेरिया के केसेस को लेकर अलर्ट किया है, वार्निंग जारी की है। सीडीसी के मुताबिक Texas और Florida में मलेरिया का स्मॉल आउटब्रेक देखने को मिल रहा है। सीडीसी ने इसे लेकर डॉक्टर्स और पब्लिक हेल्थ ऑफिशियल्स को वार्न कर दिया है। हालांकि सीडीसी का मानना है कि कई बार पेशेंट फॉरेन ट्रिप यानी बाहर की ट्रिप की वजह से भी मलेरिया की चपेट में आ जाते हैं, यानी कि अगर आप दूसरे देश घूमने गए हैं, हो सकता है वहां से ये केस लगा हो और उसके बाद यहाँ पर डिटेक्ट हुआ हो। लेकिन फिलहाल सावधानी यानी अलर्ट रहने की ज़रूरत है। हालांकि सीडीसी की वार्निंग के अलावा साइंटिस्ट के व्यूज़ भी यहाँ पर कंसर्न को काफ़ी बढ़ा रहे हैं। दरअसल साइंटिस्ट का मानना है कि ग्लोबल वार्मिंग की वजह से टेम्परेचर काफ़ी बढ़ रहा है और टेम्परेचर बढ़ने के साथ ही अमेरिका में मलेरिया के केसेस बढ़ेंगे और ज़्यादा कॉमन भी हो सकते हैं। आपको बता दें कि लास्ट टाइम जो मलेरिया का केस जो है आ, देखने को मिला था, मलेरिया का जो ट्रांसमिशन देखने को मिला था वो 2003 में रिपोर्ट हुआ था, जो कि Florida में, और उसके बाद अब इतने सालों बाद फिर से मलेरिया के केसेस देखने को मिल रहे हैं Florida में भी और Texas में भी।